सियासत के देखे हैं रंग हजार, नहीं कुछ सिवा झोल के। कोशिश करके देख लो, बिना झोल के सियासत मिले तो बताना। हर तरफ झोल ही झोल है। झोल है नैतिकता का, ईमानदारी का और खुददारी का। मोल है तो सिर्फ और सिर्फ सत्ता का। चाहे फिर सत्ता कैसे मिले ये किसी को फर्क नहीं पड़ता। सत्ता के खेल में चाहे कोई कितना भी कुछ कर ले, लेकिन अनैतिक होना ही पड़ता है। इसी खेल की एक पुरानी खिलाड़ी है मायावती। वही मायावती जिन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे में सपा की सरकार गिरवाई, Guest house कांड मामले में मुलायम पर 24 साल तक केस चलवाई और 2019 में सत्ता के लालच में खुद ही मुलायम संग फोटो खिंचवाई। आजकल मायावती खूब चर्चा में हैं। बहन जी अपने ट्विटर पर पोस्ट कर कांग्रेस की खूब खटिया खड़ी कर रही हैं। मायावती कहीं कि जब उन्नीस सौ पंचानवे में हम पर हमला हुआ तो कांग्रेस कहां थी? कांग्रेस ने अपना दायित्व क्यों नहीं निभाया? लेकिन वो भूल गई कि जब उन्नीस सौ पंचानवे में बीजेपी ने उनको समर्थन दिया तो उन्होंने अपना दायित्व निभाया। ऐसे में उनका भी तो दायित्व बनता था कि बीजेपी को समर्थन दे, लेकिन नहीं, सत्ता के खेल में पलटना तो एक रिवायत जैसा है, एक ऐसा रिवायत जिसको मायावती पूरी शिद्दत से निभा रही हैं। अपने ट्वीट में मायावती कहती हैं कि संविधान रक्षक कांग्रेस एससी एसटी और ओबीसी को क्या वाजिब हक दिला पाएगी? मायावती के ट्वीट के अनुसार ना तो कल कांग्रेस बसपा और दलितों के साथ थी और ना आज है। इस पोस्ट से एक चीज तो साफ हो गया है कि बहन जी भाजपा के खिलाफ कुछ भी कंट्रोवर्शियल बोलने से बच रही है। इस पोस्ट पर भी उन्होंने भाजपा के लिए सिर्फ पॉजिटिव ही लिखा है, लेकिन सोचने वाली बात तो यह है कि केस बंद होने के बाद ही क्यों Guest house कांड याद आ रहा है? क्या सही में मायावती को Guest house कांड सताता है? अगर सताता है तो आखिर केस को बंद कराया ही क्यों गया? कुर्सी के लालच में मायावती फंसी ही क्यों? क्या सच में ट्वीट में जो हमें दिख रहा है वो मायावती का गुस्सा है या फिर महज सियासी स्टंट? ये तो खैर समय ही बताएगा। बाकी मायावती के इस ट्वीट के ऊपर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।